C.I.E.T.N.C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है प्रक्चा बारह के लिए हिंदी की दुवनी पाठ्थे पुस्तक आरो भाग दो पाठ संख्या 18 लेखक बाबा साहेब भीम रावाम बेटकर प्रिष्ठ संख्या 151 से 157 तक पाठ शम विभाजन और चाति प्रथा प्रिष्ठ संख्या 151 लेखक परिचय लेखक बाबा साहेब भीम्रावां बेटकर जन्म 14 अप्रेल सन 1891 महू मध्यप्रदेश में प्रमुकर अजनाय दी कास्ट्स इन इंडिया देयर मेकानिजम जैनिस इन देवलोप्मेंट प्रकाशन उनिस सो सत्रह प्रथम प्रकाशित कृति the untouchables who are they? प्रकाशन उनिसो रतालीस who are the šudras? प्रकाशन उनिसो ठ्रियालीस Buddha and his Dhamma प्रकाशन उनिसो सत्तावन thoughts on linguistic states प्रकाशन उनिसो पच्पन the problems of the Rupee प्रकाशन उनिसो तेष प्रकाशन उनिसो तेष The Evolution of Provincial Finance in British India Prakashan PhD कि Thesis Prakashan 1916 The Rise and Fall of the Hindu Women Prakashan 1915 Annihilation of Cast Prakashan 1936 Labour and Parliamentary Democracy Prakashan 1913 Buddhism and Communism Prakashan 1916 Pustakayan वा भाशन Mook नायक वहिश्कृत भारत जनता पत्रिका संपादन हिंदी में उनका संपून वांग मैं भारत सरकार के कल्यान मंत्राले से बाबा साहब आम बेट कर संपून वांग मैं 21 खंडों में प्रकाशित हो चुका है निधन समय के सबसे सूपठित जनों मैं से एक थे प्राथमिक शिक्षा के बाद बढ़ोदा नरेश के प्रोचसाहन पर उच्चितर शिक्षा के लिए न्यू यॉक अमेरिका फिर वहां से लंडन गए उन्होंने संस्कृत का धार्मिक पौराणिक और पूरा वैदिक वांग में अनुवाद के जरिये पढ़ा और एतिहासिक सामाजिक शित्र में अनेक मौलिक स्थापनाएं प्रस्तुत की सब मिला कर वे इतिहास मिमान सक विधिवेत्ता अर्थशास्त्री समाज शास्त्री शिक्षाविद तधा धर्मदर्शन के व्याख्याता बनकर उभरे स्वदेश में कुछ समय उन्होंने वकालत भी की समाज और राजनीती में बेहद सक्रिया भूमिका निभाते हुए उन्होंने अचूतों स्त्रियों और मस्दूरों को मानवी अधिकार वह सम्मान दिलाने के लिए अथक संघर्श किया भारतिय सम्विधान के निर्माताओं मैंसे एक डॉक्टर भीम रावाम बेटकर आधुनेक भारतिय चिंतन में अत्यंत महत्वपून स्थान के अधिकारी हैं उन्होंने जीवन भर दलितों की मुक्ती एवं सामाजिक समता के लिए संघर्श किया उनका पूरा लेखन इसी संघर्श और सरोकार से जुड़ा हुआ है सोयम दलित जाती में जन में डॉक्टर आम बेटकर को बच्पन से ही जातिया धारित उत्पीरन शोशन एवं अपमान से गुजरना पड़ा था इसी लिए विद्याले के दिनों में जब एक अध्यापक ने उनसे पूछा कि तुम पढ़ लिक कर क्या बनोगे तो बालक भीमराव ने जवाब दिया था मैं पढ़ लिक कर वकील बनूँगा अच्छूतों के लिए नया खानून बनाऊंगा और छुआच्छूत को खत्म करूंगा डॉक्टर आमबेटकर ने अपना पूरा जीवन इसी संकल्प के पीछे जोंग दिया इसके लिए उन्होंने जम कर पढ़ाई की व्यापक अध्यायन एवं चिंतन मनन के बल पर उन्होंने हिंदुस्तान के स्वाधीनता संग्राम में एक नई अंतरवस्तु भरने का काम किया वह यह था कि दास्ता का सबसे व्यापक वह गहन रूप सामाजिक दास्ता है और उसके उन्मूलन के बिना कोई भी स्वतंतरता कुछ लोगों का विशेशाधिकार रहेगी इसलिए अधूरी होगी उनके चिंतन वा रचनात्मक्ता के मुख्यतह तीन प्रेरक व्यक्ति रहे बुद्ध, कबीर और जोतिबा फुले जातिवादी उत्पीडन के कारण हिंदू समात से मुह भंग होने के बाद वे बुद्ध के समतावादी दर्शन में आश्वस्त हुए और 14 अक्टूबर सन 1956 को पांच लाख अनुयाईयों के साथ बौध मतानुयाई बन गए भारत के समविधान निर्मान में उनकी महती भूमिका और एक निष्ठ समर्पन के कारण ही हम आज उन्हें भारतिय समविधान का निर्माता कहकर श्रद्धान चली अर्पित करते हैं उनकी समूची बहुमुखी विद्धता एकांत ग्यान साधना की जगह मानव मुक्ती वजन कल्यान के लिए थी यह बात वे अपने चिंतन और क्रिया के क्षणों से बराबर साबित करते रहे अपने इस प्रयोजन में वे अधिकतर सफल भी हुए प्रिष्ठ संख्या 152 पाठ परिचय यहां प्रस्तुत पाठ डॉक्टर आमबेटकर के विख्यात भाशन अनिहिलेशन औफ कास्ट प्रकाशन 1936 के ललाई सिंग यादव द्वारा कृत हिंदी रूपांतर जाती भेद का उच्छेद के दो प्रकरणों के तौर पर है यहां भाशन जाति पांती तोड़क मंडल लाहोर के वार्शिक सम्मेलन सन 1936 के अध्यक्षिय भाशन के रूप में तयार किया गया था परन्तु इसकी क्रांती कारी द्रिष्टी से आयू जकों की पून तह सहमती ना बन सकने के कारण सम्मेलन ही स्थकित हो गया और यहां पढ़ा ना जा सका बाद में आमबेटकर ने इसे स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में प्रकाशित कर वित्रित किया जो परियाप्त लोक प्रिय हुई उनके अनुसार समानता, स्वतंत्रता वबंधुता ये तीन तत्व आदर्श समाज में अनिवार्य तह होने चाहिए जिससे लोक तंत्र सामोहिक जीवन चरिया की एक रीती तथा समाज के सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान की प्रक्रिया के अर्थ तक भी पहुँचे यहां प्रस्तुत पाठ उक्त पुस्तिका के प्रतिनिधी प्रकरण है आज के जाती मजहब आधारित विशाक्त सामाजिक राजनेतिक माहौल में इनकी प्रासंगिक्ता और बढ़ गई है अब प्रस्तुत है पाठ, शम विभाजन और जाती प्रथा यह विडंबना की ही बात है कि इस युग में भी जातिवाद के पोशकों की कमी नहीं है इसके पोशक कई आधारों पर इसका समर्थन करते हैं समर्थन का एक आधार यह कहा जाता है कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कोशलता के लिए श्रम विभाजन को आवशक मानता है और चूंकि जाती प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है इस तर्क के सम्मंध में पहली बात तो यही आपत्ती जनक है कि जाती प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ श्रमिक विभाजन का भी रूप लिये हुए है श्रम विभाजन निश्चे ही सभ्य समाज की आवशक्ता है परन्तु किसी भी सभ्य समाज में श्रम विभाजन की व्यवस्था श्रमिकों का विभिन्न वर्गों में आस्वाभाविक विभाजन नहीं करती भारत की जाती प्रथा की एक और विशेषता यह है कि यह श्रमिकों का आस्वाभाविक विभाजन ही नहीं करती बलकि विभाजित विभिन वर्गों को एक दूसरे की अपेक्षा उँच नीच भी करार देती है जो कि विश्व के किसी भी समाज में नहीं पाया जाता जाती प्रथा को यदी श्रम विभाजन मान लिया जाए तो यहा स्वाभाबिक विभाजन नहीं है क्योंकि यह मनुष्य की रुची पर आधारित नहीं है कुशल व्यक्ति या सक्षम श्रमिक समाज का निर्मान करने के लिए यह आवश्यक है कि हम व्यक्तियों की क्षमता इस सीमा तक विकसित करें जिससे वह अपना पेशा या कारे का चुनाव स्वयम कर सके इस सिध्धान्त के विपरीत जाती प्रथा का दूशित सिध्धान्त यह है कि इससे मनुष्य के प्रशिक्षन अत्वा उसकी निजी क्षमता का विचार किये बिना दूसरे ही दृष्टिकों जैसे माता-पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार पहले से ही अर्थात गर्भधारण के समय से ही मनुष्य का पेशा निर्धारित कर दिया जाता है जाती प्रथा पेशे का दोश-पूर्ण पूर्व निर्धारण ही नहीं करती बलकि मनुष्य को जीवन भर के लिए एक पेशे में बांध भी देती है भले ही पेशा अनुपयुक्त या अपरियाप्त होने के कारण वह भूखों मर जाए परिष्ट संक्या 154 आधुनिक युग में यहां इस्थिती प्रायह आती है क्योंकि उद्योग धंदों की प्रक्रिया वह तकनीक में निरंतर विकास और कभी-कभी अकस्मात परिवर्तन हो जाता है जिसके कारण मनुष्य को अपना पेशा बदलने की आवशकता पड़ सकती है और यदि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी मनुष्य को अपना पेशा बदलने की स्वतंतरता न हो तो इसके लिए भूखो मरने के अलावा क्या चारा रह जाता है हिंदू धर्म की जाती प्रता किसी भी व्यक्ति को ऐसा पेशा चुनने की अनुमती नहीं देती है जो उसका पैतरिक पेशा ना हो भले ही वह उसमें पारंगत हो इस प्रकार पेशा परिवर्तन की अनुमती ना देकर जाती प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख व प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है इस प्रकार हम देखते हैं कि श्रम विभाजन की दृष्टी से भी जाती प्रथा गंभीर दोशों से युक्त है जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य की स्वेच्छा पर निर्भर नहीं रहता मनुष्य की व्यक्तिकत भावना तथा व्यक्तिकत रुचिका इसमें कोई स्थान अथ्वा महत्वन नहीं रहता पूर्व लेक ही इसका आधार है इस आधार पर हमें यह सुईकार करना पड़ेगा कि आज के उद्ध्योगों में गरीबी और उद्पीडन इतनी बड़ी समस्या नहीं जितनी यह कि बहुत से लोग निर्धारित कारे को अरुची के साथ केवल विवश्टा वश करते हैं ऐसी स्थिती स्वभावतह मनुष्य को दुर्भावना से ग्रस्त रहकर टालू काम करने और कम काम करने के लिए प्रेरित करती है ऐसी स्थिती में जहां काम करने वालों का न दिल लगता हो न दिमाग कोई कुशलता कैसे प्राप्त की जा सकती है अतह यहां निर्विवाद रूप से सिध्ध हो जाता है कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा हानिकारक प्रथा है क्योंकि यह मनुष्य की स्वाभाविक प्रेर्णारुजी वा आत्मशक्ती को दबा कर उन्हें अस्वाभाविक नियमों में जकड़ कर निश्क्रिय बना देती है प्रिष्ट संख्या 155 मेरी कलपना का आदर्श समाज जाति प्रथा के खेद जनक परिणामों की नीरस गाथा को सुनते सुनाते आप मैंसे कुछ लोग निश्चे ही उप गए होंगे यह अस्वाभाविक भी नहीं है अतह अम मैं समस्या के रजनात्मक पहलु को लेता हूँ मेरे द्वारा जाति प्रथा की आलोचना सुनकर आप लोग मुझसे यह प्रशन पूछना चाहेंगे कि यदि मैं जातियों के विरुद्ध हूँ तो फिर मेरी द्रिष्टी में आदर्श समाज क्या है ठीक है यदि ऐसा पूछेंगे तो मेरा उत्तर होगा कि मेरा आदर्श समाज स्वतंत्रता समता भात्रिता पर आधारित होगा क्या यह ठीक नहीं है भात्रिता अर्थात भाई चारे में किसी को क्या पत्ती हो सकती है किसी भी आदर्श समाज में इतनी गती शीलता होनी चाहिए जिससे कोई भी वांचित परिवर्तन समाज के एक छोर से दूसरे तक संचारित हो सके ऐसे समाज के बहुविधी हितों में सबका भाग होना चाहिए तथा सबको उनकी रक्षा के प्रती सजक रहना चाहिए सामाजिक जीवन में अबाध संपर्क के अनेक साधन वा अवसर उपलब्ध रहने चाहिए तात पर ये यह कि दूध पानी के मिश्रण की तरह भाई चारे का यही वास्तविक रूप है और इसी का दूसरा नाम लोकतंत्र है क्योंकि लोकतंत्र केवल शासन की एक पद्वती ही नहीं है लोकतंत्र मूलतह सामुहिक जीवन चर्या की एक रीती तथा समाज के सम्मेलित अनुभवों के आदान प्रदान का नाम है इनमें यह आवश्चक है कि अपने साथियों के प्रती श्रध्धा वा सम्मान का भाव हो इसी प्रकार स्वतंतरता पर भी क्या कोई आपत्ती हो सकती है? गमन आगमन की स्वाधिन्ता, जीवन तथा शारिरिक सुरक्षा की स्वाधिन्ता के अर्थों में शायद ही कोई स्वतंतरता का विरोध करें इसी प्रकार संपत्ती के अधिकार, जीवी को पारजन के लिए आवश्चक औजार वसामगरी रखने के अधिकार जिससे शरीर को स्वास्थ रखा जा सके के अर्थ में भी स्वतंतरता पर कोई आपत्ती नहीं हो सकती तो फिर मनुष्य की शक्ती के सक्षम एवं प्रभावशाली प्रियोग की भी स्वतंतरता क्यों ना प्रदान की जाए? जाती प्रथा के पोशक, जीवन, शारिरिक सुरक्षा तथा संपत्ती के अधिकार की स्वतंतरता को तो स्विकार कर लेंगे परन्तु मनुष्य के सक्षम एवं प्रभावशाली प्रियोग की स्वतंतरता देने के लिए जल्दी तयार नहीं होंगे क्योंकि इस प्रकार की स्वतंतरता का अर्थ होगा, अपना व्याविसाय चुन्ने की स्वतंतरता किसी को नहीं है तो उसका अर्थ उसे दासता में जकड कर रखना होगा क्योंकि दासता केवल खानूनी पराधीनता को ही नहीं कहा जा सकता दास्ता में वह इस्थिती भी सम्मिलित है जिससे कुछ व्यक्तियों को दूसरे लोगों के द्वारा निर्धारित व्यवहार एवं कर्तव्यों का पालन करने के लिए विवश होना पड़ता है यह इस्थिती खानूनी पराधीनता ना होने पर भी पाई जा सकती है उदाहरनार्थ जाति प्रथा की तरह ऐसे वर्ग होना संभव है जहां कुछ लोगों को अपनी इच्छा के विरुद्ध पेशे अपनाने पड़ते हैं अब आईए समता पर विचार करें क्या समता पर किसी की आपत्ती हो सकती है फ्रांसिसी क्रांती के नारे में समता शब्द ही विवात का विशे रहा है समता के आलोचक यहां कह सकते हैं कि सभी मनुष्य बराबर नहीं होते और उनका यह तर्क वजन भी रखता है लेकिन तथ्य होते हुए भी यह विशेश महद्व नहीं रखता क्योंकि शाब्दिक अर्थ में समता असंभव होते हुए भी यह नियामक से धानत है मनुष्यों की क्षमता तीन बातों पर निर्भर रहती है पहला शारिरिक वंश परमपरा दूसरा सामाजिक उत्तराधिकार अर्थात सामाजिक परमपरा के रूप में माता पिता के कल्यान कामना शिक्षा तथा वैज्ञानिक ज्यानार जन आदी सभी उपलब्धियां जिनके कारण सभ्य समाज जंगली लोगों की अपेक्षा विशिष्टता प्राप्त करता है और अंत में तीसरा मनुष्य के अपने प्रयत्न इन तीनों दृष्टियों से निसंदेह मनुष्य समान नहीं होते तो क्या इन विशिष्टाओं के कारण समाज को भी उनके साथ असमान व्यवहार करना चाहिए समता विरोध करने वालों के पास इसका क्या जवाब है व्यक्ति विशिष के दृष्टि कौन से असमान प्रयत्न के कारण असमान व्यवहार को अनुचित नहीं कहा जा सकता साथ ही प्रत्यक व्यक्ति को अपनी क्षमता का विकास करने का पूरा प्रोच्साहन देना सर्वता उचित है परन्तु यदि मनुष्य प्रत्थम दो बातों में असमान है तो क्या इस आधार पर उनके साथ भिन्न व्यवहार उचित है उत्तम व्यवहार के हक की प्रतियोगिता में वे लोग निश्चही बाजी मार ले जाएंगे जिन्हें उत्तम कुल, शिक्षा, पारिवारिक ख्याती, पैत्रिक संपदा तथा व्यावसाइक प्रतिष्ठा का लाभ प्राप्त है इस प्रकार, पूर्ण सुविधा संपन्नों को ही उत्तम व्यवहार का हकदार माना जाना वास्ताव में निश्पक्ष निरणे नहीं कहा जा सकता क्योंकि यह सुविधा संपन्नों के पक्ष में निरणे देना होगा अतह न्याय का तकाजा यह है कि जहां हम तीसरे यानि प्रयासों के असमानता जो मनुष्यों के अपने वश की बात है कि आधार पर मनुष्यों के साथ असमान व्यवहार को उचिट ठहराते हैं वहां प्रथम दो आधारों को, जो कि मनुष्य के अपने वश की बातें नहीं हैं, पर उनके साथ असमान व्यवहार नितांत अनुचित है, और हमें ऐसे व्यक्तियों के साथ यथा संभाव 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 करना चाहिए. दूसरे शब्दों में, समाज को यदि अपने सदस्यों से अधिक्तम उप्योगिता प्राप्त करनी है, तो यह संभाव है, जब समाज के सदस्यों को आरंभ से ही समान अवसर एवं समान व्यवहार उपलब्ध कराए जाए. समता का ओचित्य यहीं पर समाप्त नहीं होता, इसका और भी आधार उपलब्ध है. एक राजनितिग्य पुरुष का बहुत बड़ी जन्संख्या से पाला पड़ता है. अपनी जन्संख्या से व्यवहार करते समय, राजनितिग्य के पास ना तो इतना समय होता है, ना प्रतेक के विशे में इतनी जानकारी ही होती है, जिससे वह सबकी अलग-अलग आवशक्ताओं तथा क्षमताओं के आधार पर वांचित व्यवहार अलग-अलग कर सके. वैसे भी आवशक्ताओं और ख्षमताओं के आधार पर भिन्न व्यवहार कितना भी आवशक्त तथा ओचित्त्य पून क्यों न हो, मानवता के दृष्टी कौन से समाज दो वर्गों वश्रेणियों में नहीं बांटा जा सकता. ऐसी स्थिती में, राजनितिग्य को अपने व्यवहार में एक व्यवहार यसिद्धान्त की आवशक्ता रहती है, और यह व्यवहार यसिद्धान्त यही होता है, कि सब मनुष्यों के साथ समान व्यवहार किया जाए. राजनितिग्य यह व्यवहार इसलिए नहीं करता कि सब लोग समान होते, बल्कि इसलिए कि वर्गी करण एवं श्रेणी करण संभव होता. इस प्रकार समता यद्यपी कालपनिक जगत की वस्तु है, फिर भी राजनितिग्य को सभी परिस्थितियों को द्रिष्टी में रखते हुए. उसके लिए यही मार्ग भी रहता है, क्योंकि यही व्यवहारिक भी है और यही उसके व्यवहार की एक मात्र कसौटी भी है. प्रिष्ट संक्या 157 प्रिष्ट के मत से दास्ता की व्यापक परिभाशा क्या है? प्रश्ण चौथा जातिवाद का अन्मूलन चाहा है, जिसके प्रिष्ठा के लिए भौतिक स्थितियों और जीवन सुविधाओं का तर्क दिया है. क्या इससे आप सहमत है? प्रश्ण चौथा आदर्ष समाज के तीन तत्वों में से एक भ्रात्रिता को रख कर लेखक ने अपने आदर्ष समाज में स्त्रियों को भी सम्मिलित किया है, अथ्वा नहीं. आप इस भ्रात्रिता शब्द से कहां तक सहमत है? यदि नहीं, तो आप क्या शब्द उचित समझेंगे या समझेंगी? पाठ के आसपास चर्चा के दौरान उभरने वाले बिंदूओं को लिपि बद्ध कीजिए. इन्हें भी जानें. एक, आमबेटकर की पुस्तक, जाती भेद का उच्छेद और इस विशे में गांधी जी के साथ उनके संबात की जानकारी प्राप्त कीजिए. दो, हिंद स्वराज नामक पुस्तक में गांधी जी ने कैसे आदर्श समाज की कल्बना की है उसे भी पढ़ें. इसी के साथ आरो भागदो का पाठ आठा रहा. यहां समाप्त हुआ. अभी आप सुन रहे थे कक्षा बारह की हिंदी की आधार धोनी पाठ पुस्तक. प्रस्